Hello everyone, welcome to my youtube channel तो आज मैं बात करने वाला हूँ syllabus के बारे में Axis Bank Young Bankers Program का जो exam होने वाला है उससे relative syllabus के बारे में Math, Reasoning, English में जिस chapter से या जिस topic से question आते हैं वो chapter और topic के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूँ तो आगे बताने से पहले अगर आप मैं चैनल पर नहीं हैं तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब पर लो ताकि आपको notification के थूँ अपडेट्स मिलते रहे तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है कि जो questions आप से पूछे जाते हैं वो बिलकुल basics होते हैं कोई ज़्यादा difficult level का question नहीं होता आपको normal से average level के बीच का question होता है तो जो topics मैं आपको अभी बताने वाला हूँ तो उस topic में हर topic से आप at least 50 से 100 question आप practice कर लेना और जितने type का question है वो सिर्फ आप practice कर लेना और आपको सिर्फ basic practice करने हैं difficult level वाले question में आपको नहीं जाना है तो सबसे पहले बात करते हैं reasoning की तो reasoning में जो questions आते हैं वो ज़्यादा तर questions आते हैं आपके coding, decoding direction and distances blur relation के question आपको होते हैं उसके बाद syllogism के question आपको होते हैं उसके बाद जहां पे आपको difficult question आते हैं वो होता है statement and conclusion वाला course of action वाला question और statement and assumption वाला question और जो एक question आपको रहता है वो puzzle से भी रहता है, puzzle आपको circle वाला भी हो सकता है या फिर circle में एक inside face करता है, एक outside face करता है वो वाला, या फिर table वाला puzzle होता है वो आपको पूछ सकता है या line वाला तो ज़्यादा तर्ज जो puzzle पूछा जाता है वो या तो circle वाला पूछा जाएगा आपको या table वाला पूछा जाएगा तो जो chapter आपको मैंने बताए है coding, decoding हो गया direction and distances हो गया तो ये सब chapter जो है blood relation हो गया blood relation से काफी 2-3-4 questions पूछे जाते हैं, coding, decoding से भी 2-3 questions आपको रहें गई direction से आपको 4-5 में भी questions हो सकते हैं, ठीक है तो ये सब topics जो मैंने आपको बताए अभी reasoning में, इन सब topics के आप हर topic पे 100-100 questions को practice कर लो और वो 100 questions practice करने के वाद I think आप में confidence आ जाएगा कि आप every question तक को solve कर सकते हो, मैं difficult level वाले question की बात नहीं करना क्योंकि ये IGPS का exam नहीं है, जहां पे आपको difficult type के question पूछे जाते हैं और अब बात करते हैं quantitative aperture की मतलब की maths की तो maths में जो ज़्यादा तक question आपको पूछे जाते हैं वो होते हैं arithmetic section के तो arithmetic section में जो topics आपके आते हैं, वो आगे आपका percentage, profit and loss simple interest, compound interest age, average, partnership ये सब ऐसे chapter है जहां से आपको एक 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 question रहता है, ठीक है, उसके बाद आपका 5 question अगर रहेगा तो DI से 5 या 3 question data interpretation but आपको ज्यादा focus करना है arithmetic वाले topic पे, क्योंकि ये 5-6 topic जो मैंने आपको बता है एक आपका percentage हो गया simple interest, compound interest से question रहेगा ही रहेगा, profit and loss से question आना ही है, इसमें partnership, age, average, ये सब से question आपको आएगा ही चाहे वो access bank का exam हो या ITDFC का हो, या ICICI का हो इन सारे chapter से question आते ही है तो सारे topics के आप at least 70, 80 या approximately 100 के आसपास आप practice कर लेना, तो आपको जो basics है वो clear हो जाते हैं, और कोई बहुत ज़्यादा आपको difficult नहीं पुछा जाता है आपका बस check किया जाता है कि आप कितने कम time में question को solve कर सकते हो तो question आपको ऐसे नहीं रहते जहां पर आपको 2 minute या 5 minute आपको लगेंगे वो questions ऐसे होते हैं कि within 1 minute आपके solve हो सकते हैं और simplification approximation का भी एक दो question या दो तीन question आपको रह सकता है जहां पर सिर्फ गुना भाग ये सब करना है, मतलब कि कर लेना practice, बत जब आपका arithmetic complete हो जाए तो फिर D.I.E. पर आना है क्योंकि D.I.E. के question थोड़ा सा calculated होते हैं, जहां पर वो आपका time treat सकते हैं वो time consuming question होते हैं तो आप कोसित करना पहले arithmetic को solve कर लो फिर आप D.I.E. पर आओ और आप बात करते हैं English section की जहां पर बहुत student मतलब most of the students को problem होता है, तो इसमें आप देख लो, आप इसमें ज़्यादा कुछ मत करो आप daily reading habit डालो, at least एक घंटा कोई भी English newspaper हो या फिर आप online कुछ भी study कर सकते हो, या कोई news है, आप उसको English में read करो तो एक आपकी reading habit होगी दूसरा है, आप new new word वहां से सीखोगे, क्योंकि इसमें सिल्फ और सिल्फ वही आपको पूछा जाता है, जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ, एक sentence filler का question आता है, कि दो line या एक line या तीन line का आपको एक sentence दियावा होगा, उसमें बीच में एक gap होगा, fill in the blanks चार या पांच option आपको होगे वहाँ पे कौन सा word suitable होगा कौन सा word वहाँ पे best fit होगा, वो आपको करना है तो जब तक आप उस sentence को समझो के नहीं कि वो क्या कह रहा है तो और वो जो चार option आपको दिया आ गया होगा, जो word का जब तक उसका आपको meaning नहीं पता होगा ता आप महाँ पो sit नहीं कर पाऊगे तो यहाँ पे आपकी understanding अच्छी होनी चाहिए और आपको word का meaning भी पता होना चाहिए यानि कि आपके पास word stock भी होना चाहिए दूसरा आता है आपका sentence arrangements का यह आपका पूछा ही जाएगा 5 sentence या 7 sentence होगा A, B, C, D, E, F करके ठीक है या A, B, C, D, E उसमें क्या होता है? यह disarrange way में होता है आपको इसको सही arrange करना है ठीक है? कि कौन सा sentence पहले आएगा? उसके बाद second में कौन सा आएगा? उसके बाद third में कौन सा आएगा? अगर आपने IBPS या किसी भी banking exam आपने दिया होगा कोई भी तो आपको पता होगा कि sentence arrangement क्या होता है? उसके बाद आता है आपका reading comprehension यह time consuming है लेकिन यह easy भी है और एक तरह से कह सकते है tough भी है tough इस sense से है कि आपका पहली बात यह time consume करता है आपको एक passage दिया रहता है वो पूरे passage को आपको पढ़ना होता है उस passage related आपको 5 questions होते हैं और वो 5 questions का आपको answer फिर passage में ढूणना होता है तो जब तक आपके reading habit नहीं होगी तो passage आपने एक बार पढ़ने के बाद फिर आप कहीने कहीं अगर आपके reading habit होगी तो जो passage आपने पढ़ा है आपके mind में कहीने कहीं होगा तो जब आप उस से related question पढ़ोगे तो आप automatically आपको जो option होगा answer में वो आपको दिख जाएगा तो यह आपके reading habit से आएगी तो यहाँ पे आप score कर सकते हो और easy questions होता है क्योंकि आपको passage में यह answer दियावा होता है तो तीन topic मैंने आपको बता दिये एक बता दिया sentence pillar एक बता दिया sentence arrangement एक बता दिया reading comprehension जिसको passage वाला questions भी आप बोल सकते हो और एक आता है जो कि sentence error वाला होता है पांच sentence आपको दिया रहता है A, B, C, D, E करके और जो कि आप यहाँ screen पे भी देख सकते हैं यह question दियावा है तो इसमें से कौन से section में error है यह error किसी word में भी हो सकता है यह किसी word में हो सकता है तो जब तक आप reading की habit नहीं डालेंगे overall आपको sentence का जो एक sentence का आपको structure नहीं पता होगा तो आप इसमें error को find नहीं कर पाऊगे और उसके बाद आपको दो question यह तीन यह maximum चार question हो सकते हैं वो होते हैं synonyms and antonyms मतलब कि कोई word दिया रहेगा उसके बाद उसका चार option दिया रहेगा तो जो word आपको दिया गया जो question में तो उसके similar कौन सा word होगा यह synonyms हो गया अंtonyms में just जो word आपको दिया होगा है और चार option में आपको अंसर दिये गया है उसमें opposite word क्या होगा जो आपको word दिया गया है उसके opposite word क्या होगा ICICI Bank PO का जो exam हुआ था उस exam में जो questions पूछे गए थे वो भी मैंने अपने channel पे update किया हुआ है आप वहाँ पर जा करके देख सकते हो कि synonyms, antonyms के जो word पूछे गए है वो आप देख सकते हो sentence error वाला भी है वहाँ पर आप देख सकते हो तो यह topic था मैं आपको English का एक बार फीट से बता दे रहा हूँ जो topics है sentence pillar, sentence arrangement, reading comprehension, sentence error और synonyms, antonyms तो overall यह है तो यह सलिवस्था मेरे according जहां से questions आते हैं वो मैंने आपको बता दिया आपको हल topic से at least 100 questions आप practice कर लेना और reasoning और math में जतना ज़्यादा कर सकते हो उतना आपके लिए बेतर है क्योंकि बेगार practice के आप में speed नहीं आएगी आप चाहें आपका concept किलियर हो बड़ आपके अगर practice नहीं है तो यहां पे हाथ आपका नहीं चलेगा तो बेस रहेगा कि आप इतना ज़्यादा practice कर सकते हो और फुद को second chance मत दो second chance कहने का मतलब है कि कोशिश करना कि आप जब exam में बैठ हो तो आपका इसी exam में आप exam भी निकाल लो online test भी निकाल लो, interview भी निकाल लो क्योंकि हार किसी को second chance नहीं मिलता है और फिर second chance का वेठी क्यों करना फिर आपको जो chance मिला है उसी को grab कर लो तो यह था कुछ syllabus, कुछ topics तो I hope कि यह video आपके लिए useful रहा होगा और मेरे और भी videos हैं इसके regarding आप मेरे चैनल पर जा करके देख सकते हो और आपके कोई suggestion अगर है मेरे लिए तो आप comment section में comment कर सकते हो और अगर कोई questions हैं वो भी आप comment section में comment कर सकते हो या फिर मेरी mail id जो कि मैंने description box में दी हुई या एक बार description check कर लो आप मेरी mail id पर मुझे mail भी कर सकते हो तो अगर आप मेरे चैनल पर new हो तो please subscribe कर लेना ताकि आपको notification कर तुरू new updates मिलते रहे और like करना, share करना, comment करना तो मिलते हैं next video में next update और next information के साथ